दोस्तो घर में एकदम से कुछ मीठा खाने का मन कर जाया और आप है चौकलेट लवर तो आपके लिए है ये ग्रेट सी जबरदस्ती रेसेपी जिसको सिरफ आप पांच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं तो मैं दुनिया का सबसे बड़ा चटोड़ा आपको बताता हूँ कैसे बनानी है ये ब्रेड वाली बढ़िया सी रेसेपी इसको बनाने के लिए दोस्तो हमने दो ब्रेड ले लिया है और उनको चार भाग में काट लिया है आप ऐसे ही नाइफ की मदद से इसको चार टुकड़ों में काट लें अगर आपको इसकी स्टैंविच वाली शेप बसन थो तो उस शेप में भी काट सकते हैं तो चलिए दोस्तो हमने अब इसको अच्छे से काट के ऐसे पीसिस में कर लिया है तो अब हमें एक तवा ले लेना है और उसमें हमें थोड़ा सा घी डाल लेना है घी के साथ हमें लगबग डेट चमच चीनी को डाल लेना है दोस्तो बेहदी जबरतस्त कारमलाइस्ट चॉकलेट वाली ये ब्रेट की रेसेपी शाही टुकड़ा आप चॉकलेट शाही टुकड़ा भी कह सकते हैं इस रेसेपी को या फिर ब्रेट चॉकलेट पीजा भी तो चलिए दोस्तों मैंने इसमें क्या करा है चीनी और देशीघी की मदद से तवे पे ही कारमल बना लेना है डेट चमच मैंने चीनी लगबग आड़ करती है इसमें कि इसको लगबग 1-2 मिनट लगेंग्गा अच्छे से मेल्ड होके करमल बं जाएका तवे पर दोस्तों तो किचलिए दोस्तों लगबग 2 मिनट हो गए हैات और इसका करमल बनना तैयार हो होता है तो इस पर उंगली ज़रा भी ना लगा है नहीं तो आपका हाथ जल सकता है तो यह हमारा कारेमल एक दम बनके तयार हो चुका है कि इसको एक साइट पर हमने तवे पर कर लिया है कॉर्णर में क्यों कि है वो भी आप देख लेंगे कि अश्के से मैल्ट होके करेमल तयार है तो अब हमने जो यह लेख्र के टुकरे कर एज़े व्युक्ति उसको लेखे कारमल लगा के पूरा साइट कर लिए है तो यह दूसरी में कर कर दिया एक कैरेमल को अच्छे से यूज कर लेंगे और टच करा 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 के सबसे अच्छे से कैरेमलाइस ब्रेड कर दिया है हमने लगबग इसको पंगने में एक मिनिट लगेगा इसके बाद आप चेक कर सकते हैं कि कहीं से कुछ रह तो नहीं गया है कारमलाइज हो चुकी है या कहीं से थोड़ी सी रहे गई है यह बहुत जबर्दस चॉकलेटी शाही टुकडा बनके तयार है दोस्तों उंगली ना लगा है मैं फिर से वार्णिंग दे रहा हूं बहुत जादा गरम होती है यह चीनी तवे पे तो देखे दोस्तों बहुत अच से एक दम कैरेमल सब पर लगा हुआ है इस पर थोड़ असर है तो इस पर भी हमने लगा दिया है तो चलिए एक तरफ से पूरी सी कैरमलाइज हो चुकी और पक चुकी है समय आ गया है इनकी साइट्स पतन लिपने का बहुत जादा असान है दोस्तों इसको बनाना और ऐसी ह हम धेर सारी असान असान रेसिपी अपलोड करते रहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका लिंक हम इसे डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं फेस्बुक वीडियो के अगर आप फेस्बुक पर देख रहे है तो जरूर इस लिंक को चेक आउट कीजेगा तो चलिए दो लेकिन उससे पहले हम इस पे लगाएंगे घर पे ही पड़ी हुई मलाई मलाई नहीं हो तो विप क्रिम भी लगा सकते हैं और दोनों ही ना हो तो हलका सा दूद लगा सकते हैं और तीनों ही ना हो तो कोई बात नहीं सीधा चॉकलेट लगा दें लेकिन इससे बहुत चॉकलेट के साथ बनाने की खोशिश करी है आप भी जरूर कमेंट करके बताएं कैसा लगगी आपको यह रेसिपी लेकिन एक बार खाएंगे तो दोस्तों मैं गरेंटी लेता हूं मेरी इस रेसिपी के जरूर दिवाने हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों मलाई की एक परत इस पर अच्छे से लगा दी है समय आ गया है जो चॉकलेट हमने शुरू में आपको दिखाई थी उसकी एक एक पीस इसके उपर रख दी जाए बहुत ही बड़ी और यमी फ्लेवर आएगा दोस्तों इसका यह बजार की चॉकलेट से भी देश थी और यमी बनेगी चॉकलेट की ब्रिक जो हमने शुरू में दिखाई थी आपको एक चॉकलेट टी है मार्केट में वह हमने एक पीस इसके उपर रख दिया और यह घरम हो जैसे अच्छे से मैल्ट भी हो जाएगा जब आप मूं में डालेंगे तो बहुत ही घुला घुला सा थीकियर से आपको बड़ी असा फ्लेवर आएगा अगर हम एंड में सिरप को स्किप कर रहे हैं तो हम इसको पूरा भी मेल्ट कर सकते से तवे पे तो चलिए हम अब इसको तवे पे फटा फट से उतार लेते हैं और बढ़िया से परोस लेते हैं ईसके बाद डोस्तों हमें कुछ नहीं करना इसको थोड़ा सा गारनेश करना वह भी औप्षणल हैँ आप चाहें तो खरआ हैं और चाहें आपके घर जो भी पड़ा हो वह स्प्रेंगल कर सकते हैं मेरे पास बादाम थे तो मैं इन पर बादाम अच्छे से डाल रहा हूँ बादाम की वदर से भी काफी तदा रेच और बड़िया सा फ्लेवर आएगा इसका और उपर से मैं यूज़ करूंगा दोस्तों हर्श्रिस का चॉकलेट सिरप और उसको अच्छे से इस पर स्प्रेट कर दूँगा हमारा चॉकलेट शाही टुकड़ा या फिर चॉकलेट पीजा या फिर इसका क्या नाम होना चाहिए वह आप बताएंगे वह हमारा बनकर एकदम से तयार है यह रहा दोस्तों हर्श्रिस का सिरप कैसी लगी दोस्तों आपको यह रेसिपी जरूर हमें कमेंट करके बताएं हम ऐसे ही अच्छे अच्छी रेसिपी आप तक पहुंचाते रहेंगे क्योंकि मैं हूं दुनिया के सबसे बड़ा चटोरा चटोरों काम ही है बढ़िया बढ़िया चीजे ढूंड के लाना मैं चलता दोस्तों आप ऐसे हमेशा बने रहें डिलीशे सूट से धनेवाद